Hello and welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे right to freedom of religion, fundamental rights part third में हमारा दिया हुआ है आर्टिकल 25 से लेकर 28 तक right to freedom of religion. सबसे पहले है आर्टिकल 25, इसमें है freedom of conscience, free profession, practice and propagation of religion. Conscience का मतलब होता है सेंस ऑफ राइट और रॉन्ग। आपकी अंतरात्मा को जो सही लगता है आप वो फॉलो कर सकते हैं। फ्री प्रोफेशन का मतलब है आप उसमें बिलीव कर सकते हैं, उसको फ्रीली कंडक्ट कर सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं, उसको बढ़ा सकते हैं, प्रोपागेट कर सकते हैं। इसमें तीन रिस्ट्रिक्शंस हैं, public order, health and morality. यानी कि धर्म के नाम पे आप पब्लिक ऑर्डर नहीं खराब कर सकते। हेल्थ का इशू आए तो गवर्नमेंट रिस्ट्रिक्शन लगा सकती है, जैसे कोविड के टाइम में रिलीजियस प्रोसेशंस, गैदरिंग ये सब बंद हो गई थी। और मोरालिटी यानी कि धर्म के नाम पे आप कुछ गलत नहीं कर सकते जो कि मोरली सही नहीं है। इसके तहत स्टेट के पास ये भी राइट है कि वो रिलीजियस प्रैक्टिसेस और उससे एसोसिएटेड एक्टिविटीज़ को रेगुलेट कर सकती है, जो किसी भी तरीके के हो सकते हैं, फाइनेंशियल, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल या फिर कोई सेक्युलर एक्टिविटी, इन सबको स्टेट रेगुलेट कर सकती है। यानी कि हमारे यहाँ जो right to freedom of religion मिला हुआ है ये पूरी तरह से स्टेट के कंट्रोल से बाहर नहीं है। स्टेट इंटरफेयर करती है। कब इंटरफेयर करती है? जब पब्लिक ऑर्डर, मोरालिटी, हेल्थ की बात आती है, जब सोशल वेलफेयर और रिफॉर्म के लिए उसको इंटरफेयर करना पड़ता है। ऐसे में भी स्टेट लॉज बना सकती है, जैसे कि हिंदू टेम्पल्स में एंट्री के लिए लॉ बनाए गए ताकि सभी हिंदूज को एंट्री मिल सके। इसी आर्टिकल के तहत ये भी कहा गया है कि सिख फेथ जो कृपान कैरी करते हैं वो उनके religion में इंक्लूडेड है, तो उसको वेपन नहीं माना जाएगा, वो उनका religion का हिस्सा माना जाएगा। तो ये हो गया आर्टिकल 25। नेक्स्ट है article 26, freedom to manage religious affairs. ये दरअसल एक तरह का ग्रुप राइट्स है। तो हमारे इस कॉन्स्टिट्यूशन में न केवल इंडिविजुअल्स को रिलीजियस फ्रीडम है, बल्कि religious groups as a denomination उनको भी सर्टेन राइट्स दिए गए हैं। राइट्स क्या क्या हैं? तो उनको राइट है कि वो फॉर्म कर सकते हैं रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस, उनको मेंटेन कर सकते हैं, मैनेज अपना अफेयर कर सकते हैं, प्रॉपर्टी एक्वायर कर सकते हैं और उसको एडमिनिस्टर कर सकते हैं, मतलब अपने हिसाब से चला सकते हैं। इसको कैसे याद रखें कि चार चीज़ें क्या है? मैंने सिंपल सा ट्रिक बनाया हुआ था कि धर्म के नाम पे माथा फोड़ना अच्छी आदत नहीं। धर्म से याद रखेंगे रिलीजियस राइट्स के बारे में है, एम ए से मैनेज, एफ ओ से फॉर्म, ए सी से एक्वायर और ए डी से एडमिनिस्टर। तो ये चार चीज़ें हैं। फिर है article 27, freedom as to payment of taxes for promotion of any particular religion. यानी कि आप पे ऐसा कोई टैक्स सरकार नहीं लगा सकती है जिसके प्रोसीड्स को किसी धर्म को बढ़ावा देने के लिए यूज़ किया जाए, किसी पर्टिकुलर religion, किसी एक धर्म को बढ़ावा देने के लिए यूज़ किया जाए। ऑल्दो जो हम लोग सरकार को टैक्सेस पे करते हैं उसमें आप देखते होंगे कि सरकार धार्मिक संस्थानों में डिफरेंट तरीके से मदद करती है, जैसे उनको कम कीमतों पर लैंड मिलती है एक्सेट्रा। लेकिन कोई ऐसा एक religion के लिए ये सरकार नहीं करती है, सभी धर्म को बढ़ावा देने के लिए अपनी तरफ से मदद करती है। जैसे कि विजिट करने के लिए धार्मिक संस्थान जगहों पे विजिट करने के लिए हमें सरकार की तरफ से मदद मिलती है, जैसे दिल्ली सरकार लोगों को मक्का भेजती है, तो ये सारी चीज़ें। लेकिन किसी एक पर्टिकुलर religion को बढ़ावा देने के लिए कुछ नहीं किया जा सकता, कोई टैक्सेस नहीं लगाए जा सकते। फिर अगला है article 28, freedom as to attendance at religious instruction और religious worship in certain educational institution. इसमें चार चीज़ें हैं। पहला तो ये कि जो भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन जो कि रिलीजियस ग्रुप्स के द्वारा बनाया गया है वहाँ पे रिलीजियस इंस्ट्रक्शन दिए जा सकते हैं, तो ये पहला एग्जाम्पशन दिया गया है। जैसे मदरसा वगैरह हो गए, यहाँ पे पढ़ाई भी होती है और रिलीजियस इंस्ट्रक्शंस भी दिए जाते हैं, वैदिक स्कूल्स हो गए, तो इनको एग्जेम्प्ट किया गया है। फिर दूसरा है कि स्टेट रन एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में कोई भी रिलीजियस इंस्ट्रक्शन नहीं दिए जाएंगे, कोई भी धार्मिक उपदेश या धर्म के बारे में चीज़ें नहीं बताई जाएंगी, जो भी शिक्षा के संस्थान स्टेट द्वारा चलाए जा रहे हैं सरकारी स्कूल कॉलेजेस में। लेकिन जो स्कूल कॉलेजेस स्टेट के द्वारा चलाए तो जाते हैं, लेकिन जिनको किसी ट्रस्ट के तहत बनाया गया है, किसी इंडोमेंट के तहत बनाया गया है और वहाँ पे इसीलिए उसको बनाया गया है ताकि रिलीजियस इंस्ट्रक्शन दिए जाए, तो उनको एग्जेम्प्ट किया गया है। फिर चौथा है कि अगर किसी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में इंस्ट्रक्शन दिए जाते हैं और वो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन या तो स्टेट के द्वारा रिकॉग्नाइज किया जाता है या फिर स्टेट के द्वारा वहाँ पे फंड दिए जाते हैं, ऐसे में हमें ये फ्रीडम है कि हम उसमें पार्टिसिपेट कर भी सकते हैं और नहीं भी कर सकते, वो स्टूडेंट्स पे डिपेंड करता है। और अगर स्टूडेंट्स जो है वो माइनर होंगे तो गार्जियन से कंसेंट लेने की ज़रूरत होती है। तो ये चार चीज़ें हैं आर्टिकल 28 में। First, religious instruction in religious place, यानी कि ऐसे एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन जो रिलीजियस प्लेस है वहाँ पे रिलीजियस इंस्ट्रक्शन दिया जा सकता है। दूसरा, स्टेट रन में बिल्कुल नो। तीसरा, ट्रस्ट या एंडोमेंट के अंदर कर किया गया है तो वहाँ पे अलाउड है। और चौथा, स्टेट रिकॉग्नाइज्ड में फ्रीडम है टू पार्टिसिपेट। तो ये हो गया हमारा right to freedom of religion. आज के लिए इतना ही। अगले वीडियो में हम लोग किसी और इम्पोर्टेंट आर्टिकल के बारे में बात करेंगे।
चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा। Thanks for watching, have a nice day.